इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Play Store Se Free Fire Download करते हैं बट वो डाउनलोड नहीं होता है आपके फ़ोन में, या पेंडिंग लिख कर आता है या फिर कुछ ना कुछ एरर लिख कर आता है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। video ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहला तरीका इसे सही करने का, आप प्ले स्टोर में चले जाएं इस तरीके से और प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर ले यहाँ पर। इसके बाद नीचे की तरफ आए और सेटिंग्स में आए। आप यहाँ पर अबाउट के ऑप्शन पर आ जाएं और यहाँ पर आपको अपडेट प्ले स्टोर का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ से आप अपने प्ले स्टोर को अपडेट कर लें। देखिए मेरा ऑलरेडी अपडेट है, अप टू डेट है, आप यहाँ से अपडेट कर लें। इसके बाद आपका Free Fire Download हो जाएगा। बट अगर अभी भी आपका Free Fire Download नहीं होता है तो यहाँ पर दूसरा तरीका देखिए, आप अपने फाइल मैनेजर में यहाँ पर आ जाएं और यहाँ पर चेक कर लें आपकी स्टोरेज, अ, फुल तो नहीं है। देखिए यहाँ पर मेरी स्टोरेज अभी भी खाली है, चौवालीस जी बी खाली है, तो आपकी भी स्टोरेज खाली होना चाहिए। फ़ोन स्टोरेज में जाकर अगर आपका कोई काम का video, फ़ोटो कुछ काम का नहीं है तो आप उसे डिलीट कर दें, ठीक है। इस वजह से भी प्रॉब्लम आती है और आप डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर से, अ, Free Fire को तो वहाँ पर कांट इनफ स्टोरेज या फिर ऐसे एरर आते हैं और डाउनलोड नहीं होता है। अगर अभी भी आपका डाउनलोड नहीं होता है, स्टोरेज, अ, खाली है फिर भी, तो ये तीसरा तरीका अपनाएं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए अपने वाईफाई को बंद कर देना है और अगर मोबाइल डेटा से आपने कनेक्ट किया है तो उसे भी बंद कर देना है। इसके बाद आप एयरप्लेन मोड को यहाँ से ऑन कर लें, ठीक है। और अगर चाहें तो एक बार पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करें और रीस्टार्ट यहाँ से कर लें। मैं नहीं कर रहा हूँ बट आप रीस्टार्ट यहाँ से कर सकते हैं। और फ़ोन ऑन होगा तो एरोप्लेन मोड को यहाँ से बंद करें। आप अपना अगर मोबाइल डेटा से डाउनलोड कर रहे हैं तो मोबाइल डेटा ऑन करें, वाईफाई से ऑन कर रहे हैं तो वाईफाई ऑन करें। इसके बाद अब आप यहाँ पर प्ले स्टोर में जाएंगे और Free Fire आप सर्च करेंगे तो इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, अ, तो यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।